राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के द्वितीय सरसंघचालक माधवराव सदाशिवराव गोलवलकर एक महान विचारक थे, जिन्हें हम श्री गुरूजी के नाम से जानते हैं। श्री गुरूजी का अध्ययन व चिंतन इतना सर्वश्रेष्ठ था कि वे देश भर के युवाओं के लिए प्रेरणा पुंज ही नहीं अपितु पूरे राष्ट्र के प्रेरक पुंज व दिशा निर्देशक बन गए थे। श्री गुरूजी का जन्म फागुन मास की कृष्ण एकादशी संवत उन्नीस सौ तिरसठ तदनुसार 19 फरवरी 1906 को महाराष्ट्र के रामटेक में हुआ था। श्री गुरूजी की जन्म जयंती प्रत्येक वर्ष फागुन मास की कृष्ण एकादशी को मनाई जाती है। श्री गुरूजी के पिता का नाम सदाशिवराव भाऊजी तथा माता का लक्ष्मीबाई ताई था। श्री गुरूजी के बचपन का नाम माधव रखा गया था, परंतु सब उन्हें मधु के नाम से ही बुलाते थे। ताई भाऊजी के कुल नौ संतानें हुई थी, जिसमें से केवल श्री गुरूजी ही बचे थे। बचपन से ही श्री गुरूजी में कुशाग्र बुद्धि, ज्ञान की लालसा, असामान्य स्मरण शक्ति जैसे गुण थे। वर्ष 1919 में उन्होंने हाई स्कूल की प्रवेश परीक्षा में विशेष योग्यता के साथ छात्रवृत्ति प्राप्त की। वर्ष 1922 में श्री गुरूजी ने मैट्रिक की परीक्षा जुबली हाई स्कूल से पास की। इसके बाद वर्ष 1924 में नागपुर के हस्लाप कॉलेज से विज्ञान विषय में इंटरमीडिएट की परीक्षा पास की। पढ़ाई के साथ उनकी रुचि खेलों के प्रति भी अधिक थी। वे हॉकी और टेनिस खेला करते थे। वे मलखम के करतब में काफ़ी निपुण थे। साथ ही विद्यार्थी जीवन में उन्होंने बांसुरी और सितार वादन में भी अच्छी प्रवीणता हासिल कर ली थी। 1924 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में प्रवेश लिया। दो साल बाद यानी 1926 में बीएससी और 1928 में एमएससी की परीक्षाएं प्राणीशास्त्र विषय में प्रथम श्रेणी के साथ उत्तीर्ण की। इसके बाद वह प्राणीशास्त्र विषय में मत्स्य जीवन पर शोध कार्य हेतु मद्रास के मत्स्यालय से जुड़ गए, परंतु एक वर्ष पश्चात ही आर्थिक तंगी के कारण श्री गुरूजी को अपना शोध कार्य अधूरा छोड़कर अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस में नागपुर वापस लौटना पड़ा। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से उन्हें निदेशक पद पर सेवा करने का प्रस्ताव मिला। 16 अगस्त 1931 को माधवराव ने विश्वविद्यालय के प्राणी शास्त्र विभाग में निदेशक का पद संभाल लिया।
विश्वविद्यालय प्रशासन ने उन्हें बीए की कक्षा के छात्रों को अंग्रेजी और राजनीति शास्त्र भी पढ़ाने का अवसर दिया। अध्यापक के नाते माधवराव अपनी प्रतिभा और योग्यता से छात्रों में इतने अधिक लोकप्रिय हो गए कि छात्र उनको Guruji के नाम से संबोधित करने लगे। श्री गुरूजी का राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से संपर्क बनारस में हुआ। भैया जी दांडी तथा नाना जी व्यास ने बनारस में संघ की शाखा प्रारंभ की। जब 1931 में श्री गुरूजी ने विश्वविद्यालय में अध्यापन कार्य प्रारंभ किया तो उनकी लोकप्रियता के कारण भैया जी दाणी ने संघ कार्य एवं संगठन के लिए उनसे संपर्क किया। संघ के स्वयंसेवक अध्ययन में श्री गुरूजी की मदद लेते और उनके भाषणों का आयोजन भी करते थे। श्री गुरूजी के जीवन में एक नए मोड़ का आरंभ हो गया। डॉक्टर हेडगेवार के सानिध्य में उन्होंने एक अत्यंत प्रेरणादायक राष्ट्र समर्पित व्यक्तित्व को देखा। वर्ष 1938 के पश्चात संघ कार्य को ही उन्होंने अपना जीवन कार्य मान लिया। श्री गुरु जी ने 1942 में पूना में प्रांतीय बैठक में संघ में अपने प्रवेश पर कहा, मैं तो रहा एकदम बहुत ही यहाँ वहाँ घूमने वाला, फिर भी पता नहीं मुझ पर कैसे संस्कार हो गया। इस तत्व को या तो भगवान ही जानता है या संस्कार डालने वाला। एक बार भूल से डॉक्टर जी का भाषण सुनने बैठ गया। मुझे अपनी बुद्धि पर बड़ा घमंड था। उस भाषण में न तो कोई तर्क था, न कोई इतिहास का हवाला, न दर्शन था, न कोई बड़ा सिद्धांत। डॉक्टर जी ने कहा था कि बस इतना ही स्वयंसेवक बंधुओं, काम करते जाइए, निष्ठापूर्वक काम करते जाइए, प्रेम से काम करते जाइए। मैंने सोचा कि यह मात्र तोता रटन है, उसका मूल मैंने जाना नहीं, किंतु अब सब भुला बैठा हूँ। उस भाषण में मुझे पांडित्य नहीं दिखाई दिया, उस भाषण में आर्द्रता थी, किंतु डॉक्टर जी का भाषण अंतःकरण की एक एक तह पार करता हुआ गहरा उतर गया। परंतु डॉक्टर जी के भाषण में हार्दिकता थी, लगन थी। मैं नहीं कह सकता कि कैसे उनका भाषण मेरे अंतःकरण में उतरता चला गया। बीच बीच में उनसे भेंट मुलाकात होती रही। डॉक्टर जी ने मेरे अभिमान को झकझोर दिया। वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में श्री गुरु जी को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का सरकार्यवाह बनाया गया था। 1940 में डॉक्टर हेडगेवार का ज्वार बढ़ता ही चला गया और अपने जीवन का अंत समय जानकर उन्होंने कार्यकर्ताओं के सामने श्री गुरु जी को पास बुलाया और कहा, अब आप ही संघ कार्य संभालेंगे। और 21 जून 1940 को डॉक्टर हेडगेवार का स्वर्गवास हो गया। इस तरह श्री गुरूजी को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघचालक का दायित्व मिला। 5 जून 1973 के दिन नागपुर में श्री गुरूजी अनंत लीन हो गए। श्री गुरूजी का धर्म ग्रंथों एवं विराट हिंदू दर्शन पर इतना अधिकार था कि एक बार शंकराचार्य पद के लिए उनका नाम प्रस्तावित किया गया था, जिसे उन्होंने राष्ट्र सेवा और संघ के दायित्व की वजह से विनम्रता से अस्वीकार कर दिया। यदि वे चाहते तो शंकराचार्य बनकर पूजे जा सकते थे, किंतु उन्होंने राष्ट्र और धर्म सेवा दोनों के लिए संघ का ही मार्ग उपयुक्त माना।